दोस्तों, हम अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी train से ट्रैवल ज़रूर करेंगे। आज नहीं तो कल हमें ये करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये हमारी आज की ज़रूरत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आपको mst टिकट बनानी है। जी हाँ दोस्तों, हो सकता है कि आपको ये लगे कि ये आपका टॉपिक किसी काम का नहीं है, लेकिन गाइज आज नहीं तो कल ये आपके बहुत काम आने वाला है। इससे आप अपने पैसे बचा सकते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो हम बात कर रहे हैं mst टिकट की, यानी कि monthly season ticket. मान के चलिए दोस्तों कि आप जो है कहीं जॉब करते हैं और आप जो है डेली जॉब पर जाते हैं और वहाँ से घर आते हैं, तो आप train से अप डाउन करते हैं, या हो सकता है आप स्टूडेंट हो, आप कॉलेज जाते हो या फिर आप स्कूल जाते हो, तो उस कंडीशन में अगर आप डेली टिकट लेंगे train का तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम आपका खर्च होगा, साथ ही साथ में आपका पैसा भी ज़्यादा खर्च होगा। मान के चलिए दोस्तों कि मैं ऋषिकेश से जो है हरिद्वार डेली ट्रैवल करता हूँ, train के थ्रू जॉब करता हूँ मैं, तो वहाँ पर ना उस कंडीशन में अगर मैं डेली का यहाँ पर जो है टिकट लेने जाऊँगा तो पच्चीस रुपये का टिकट है ऋषिकेश से हरिद्वार तक का, मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ। और अगर मैं मंथली थर्टी डेज जाता हूँ, तीस दिन जाता हूँ महीने में, तो उसको मल्टीप्लाई अगर आप करेंगे तो साढ़े सात सौ रुपये का हमारा बनता है पूरा का पूरा महीने का खर्चा आने जाने का। लेकिन दोस्तों अगर आप mst बनाते हैं, यानी कि अगर आप monthly season ticket बनाते हैं पूरा महीने का, चाहे तो आप तीन महीने का, छः महीने का या पूरे साल का भी बनवा सकते हैं। लेकिन अगर मैं महीने की बात करूं, पूरा महीने का अगर आप एक साथ टिकट बनाते हैं तो मात्र और मात्र सौ रुपये में आप टिकट बनवा सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे और आसानी से आप फिर ट्रैवल कर पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel humsafar tech. तो चलिए जानते हैं कि कैसे आपको mst टिकट बनानी है। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर इंडियन रेलवे का ऑफिशियल application uts app को डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप चाहे तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर अगर uts सर्च करते हैं तो आपको application इजीली मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर ओपन करेंगे और सबसे ऊपर आपको नजर आएगा एक लॉगिन का ऑप्शन, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आपने यहाँ पर अब तक अकाउंट नहीं बनाया है तो सबसे पहले आपको नीचे यहाँ पर ऑप्शन नजर आएगा रजिस्टर का, आपको सिंपली यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने बेसिक डिटेल, मोबाइल नंबर, अपना पूरा नाम, उसके अलावा एक अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेंगे। वही पासवर्ड आप नीचे दोबारा से एंटर कर लेंगे। आप मेल है फीमेल है आप सेलेक्ट करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर एंटर करेंगे और इस बॉक्स को टिक करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट करते जाएंगे। जो भी डिटेल्स है आपसे पूछता है आप उसको फिलअप करेंगे और आप यहाँ पर डायरेक्टली लॉगिन हो जाएंगे।
और यार गाइस, आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो।
तो यहाँ पर दोस्तों हमारा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है तो हमने डायरेक्टली यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप देखो कि application में आपको बहुत टाइप के टिकट देखने को मिलता है।
जैसे कि अगर आप डेली टिकट बनाना चाहते हैं वन टाइम तो आप बुक टिकट कर सकते हैं, क्विक बुकिंग भी कर सकते हैं, प्लेटफॉर्म की टिकट बनवाना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जाना है, अगर आप सीज़न टिकट करना चाहते हैं बुकिंग, यानी कि आप mst टिकट बनाना चाहते हैं मंथली, क्वार्टरली, half yearly या फिर पूरे साल के बनाना चाहते हैं, तो आपको जाना है season ticket के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन नजर आएंगे, लेकिन हमें यहाँ पर season ticket के नीचे आपको दो अलग-अलग ऑप्शन नजर आएगा। सबसे पहला है कि बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस। अब यहाँ पर गाइज आपको बिल्कुल भी फिजिकल किसी भी टिकट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने फ़ोन पर जो टिकट आपको मिलेगा आप उसको दिखाकर आसानी से ट्रैवल कर पाएंगे। दूसरा है बुक एंड प्रिंट पेपर, यानी कि आपको यहाँ पर जो है टिकट बुक करनी है, पेमेंट भी आपको online करना है और आपको जो प्रिंट निकालना है आप नियर बाय किसी भी रेलवे स्टेशन में जाएंगे तो वहाँ पर मशीन लगी होती है, आप वहाँ से प्रिंट निकलवा लेंगे और उस टिकट का आप यूज़ कर पाएंगे। तो अभी हम पेपरलेस बनवाना चाहते हैं, हम अपने फ़ोन में टिकट रखेंगे, हमें फिजिकल की ज़रूरत नहीं है। तो बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस पर हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम नीचे क्लिक करेंगे इशू टिकट के ऊपर। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपको कहाँ से ट्रैवल करना है, फ्रॉम यानी कि फ्रॉम स्टेशन। तो जैसे हमें जाना है अभी रायवाला से, अभी हमें जाना है रायवाला, हमने सेलेक्ट कर लिया है स्टेशन। और कहाँ हमें ट्रैवल करना होता है डेली का, तो यहाँ पर टू स्टेशन में मैं करता हूँ हरिद्वार। तो मैंने यहाँ पर स्टेशन का अपना सेलेक्ट कर लिया है, आपका स्टेशन कोई सा भी हो सकता है। अब याद आपको रखना दोस्तों कि mst जो आप बनवाते हैं monthly season ticket, वो आप मैक्सिमम 150 किलोमीटर तक बनवा सकते हैं। यानी कि अगर आपका जो है डेली का आना जाना है और वो 150 किलोमीटर से कम है तो ही आप mst बनाएं। उसके अलावा अगर ज़्यादा है तो आपको डेली का ही टिकट लेना पड़ेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप नीचे से यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर डिटेल्स को फिलअप करना है, जैसे कि train टाइप, आप किस टाइप की train में ट्रैवल करना चाहते हैं। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि जब हम mst बनवाते हैं, मंथली टिकट बनाते हैं, तो हम कौन-कौन सी train में ट्रैवल कर सकते हैं। तो यहाँ पर train टाइप में अगर आप क्लिक करेंगे तो मेरा जो रूट है ना, इसमें सुपर एक्सप्रेस कोई भी train नहीं चलती है, इसलिए यहाँ पर जो है मेल और एक्सप्रेस यहाँ पर दिखा रहा है। अगर आपके रूट में सुपर एक्सप्रेस train भी चलती है तो आप उसको भी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसका फ़ायदा है कि थोड़े ज़्यादा पैसा देके आप जो है उस train में भी आप ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि सुपर एक्सप्रेस के बाद आप जो है उसमें भी कर सकते हैं, एक्सप्रेस में भी कर सकते हैं और मेल एक्सप्रेस में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे रूट पे फ़िलहाल ये train है। इसके अलावा क्लास टाइप में आप यहाँ पर जो है इस तरीके से आएगा, तो यहाँ पर सेकेंड ऑलरेडी सेलेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर ड्यूरेशन है, यानी कि आप जो है एक महीने की टिकट बनवा रहे हैं, तीन महीने की बनवा रहे हैं, छः महीने की बनवा रहे हैं, पूरे साल की बनवा रहे हैं, आपको क्लिक करना है ड्यूरेशन के ऊपर। अब यहाँ पर mst मंथ में क्वार्टरली है, half yearly है और पूरे साल की भी है, तो हमें एक महीने की करनी है। तो एम एस टी एम हमने सेलेक्ट कर लिया है, एम का मतलब मंथली, ठीक है। अब यहाँ पर आपको पूरा अपना नाम एंटर करना है, जो भी आपके आधार कार्ड पर, जो भी आईडी कार्ड पर आपका नाम है उसको एंटर करेंगे। अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, आप मेल हो फीमेल हो आप सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर आपको आईडी कार्ड टाइप में कौन सी आईडी कार्ड आप यहाँ पर देना चाहते हैं, वोटर आईडी कार्ड है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, बहुत सारे आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे हम आधार कार्ड यहाँ पर एंटर करेंगे, सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर अपना आधार नंबर अपना एंटर करेंगे, जो भी आईडी आप सेलेक्ट करते हैं उसका नंबर आपको एंटर करना होगा। अब दोस्तों आपको बोला जाएगा कि आप जो पेमेंट करेंगे यहाँ पर आप कैसे करना चाहते हैं पेमेंट टाइप में, तो यहाँ पर रेलवे का वॉलेट भी आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ पर जो है पेटीएम से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से कर सकते हैं। सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा एड्रेस के ऊपर, तो जो भी आपका एड्रेस है ना, एड्रेस लाइन वन में आप अपने गांव का नाम डाल सकते हैं, लाइन टू में आप अपने एरिया का नाम डाल सकते हैं, उसके बाद सिटी का नाम अपना डाल सकते हैं, उसके बाद स्टेट अपना सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका राज्य है, जैसे कि हमारा उत्तराखंड है तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं उत्तराखंड, आपका कोई दूसरा है तो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपका एरिया का पिन कोड नंबर है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर डन कर देंगे। अब यहाँ पर एक बार आप दोबारा से डिटेल्स को एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे। उसके बाद नीचे क्लिक करना है आपको गेट फेयर के ऊपर। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो भी हमने यहाँ पर टिकट बनवानी है उसका यहाँ पर आ चुका है कि फ्रॉम कहाँ से कहाँ की बनवानी है। आप डेली अप डाउन कर सकते हैं इन स्टेशन के बीच में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है मेरा नाम है, क्लास टाइप में मैं सेकंड क्लास में ट्रैवल कर सकता हूँ, train टाइप में यहाँ पर जो है मेल और एक्सप्रेस है, और ड्यूरेशन है यानी कि कितना टाइम के लिए हमने टिकट लेनी है, यहाँ पर mst है, और यहाँ पर कितना पैसा हमें लगने वाला है, सौ रुपये मात्र है। कहाँ मेरा साढ़े सात सौ रुपये लग रहा था मंथली का, डेली का टिकट लेता मैं, और कहाँ एक बार में अगर मैं mst बना रहा हूँ सौ रुपये मात्र खर्च हो रहे हैं। और पूरा कब से कब तक ये वैलिड रहेगा यहाँ पर आपको नजर आ रहा है डेट। तो आपको सिंपली यहाँ पर बुक टिकट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे से करना है एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक। जैसे आप एक्सेप्ट करेंगे ना, अब यहाँ पर पेमेंट गेटवे खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर पेमेंट करने के अलग-अलग तरीके हैं, पेटीएम है, मोबिक्विक है, फ्री चार्ज है। तो यहाँ पर जैसे हम पेटीएम को सेलेक्ट करते हैं, आप कोई सा भी अपना हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे मेक पेमेंट के ऊपर। जैसे आप मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं ना, थोड़ा सा आपको वेट करना है। अब आप चाहे तो डायरेक्टली यहाँ पर अपना पेटीएम नंबर को लॉगिन करके पेमेंट कर सकते हैं, चाहे तो आप अपना debit card, ATM card, credit card का भी यूज़ कर पाएंगे, यूपीआई आईडी का हो गया, और नेट बैंकिंग से भी आप पेमेंट कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर पेमेंट कंप्लीट कर लेते हैं। पेमेंट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको होम पेज के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है बुक्ड टिकट। जैसे आप यहाँ पर बुक्ड टिकट के ऊपर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों जो भी आपने टिकट बनाए होंगे mst monthly season ticket, आपको यहाँ पर इस तरीके से टिकट नजर आएगा। अब जब भी आप ट्रैवल करेंगे तो आपको सिंपली इस टिकट को जो है टीटी को दिखाना होगा। जब भी आपसे मांगा जाएगा तो आप आसानी से इस तरीके से train से ट्रैवल कर पाएंगे। I hope दोस्तों आप mst टिकट बनवाना सीख गए होंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों को शेयर करके comment करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा।